अमारी डिनाइन न्यूज यूटूब चानल ले सब्सक्राइब करो, क्लिक करो, बै आइकन करो अने मेर वो विश्व भरनना न्यूज अपडेट बिग भी संचालीद कौन बनेगा करोड़ पटी जिवा तीवी सोह नी पॉपिलारिटी अन्या मिताप बच्चन सामें बैस्वा सांथे तेना सवालों ना जवाब आप वा अनेक लोग को इच्छा करता होई छे परन्तु करोड़ों मां कोई कर जिते मां नसिबदार साबित थता होई छे कौन बनेगा करोड़ पती सोह ना स्टुडन स्पेशियल वीक अंतरगत जुनियर शोचाली रहो छे जे मादेश ना अनेक बालों को इभाग ली तो हतो जेवत से थी प्रथम टॉप 10 मां अने बाद मां होट से सुधी भरुचनो अन्मोल सास्त्री पहुंचो हतो काफी अच्छा लगा मेरा आगे का प्लान है अभी तो मैं सोच रहा हूं कि मैं एक एस्टो फिजिसिस्ट बना है या आप बोल सकते हो स्पेस साइंटेंस्ट क्योंकि मुझे फिजिक्स मैच में काफी रूची है और उसके साथ सब जोग्रोफी सब्यक्त पसंद है तो अभ इतने के लिए मैं जो मैं एस्टो फिजिसिस बनना जाता हूं उसमें मैं अपना बेस्ट काम करूं ताकि उसमें अभी मुझे कुछ आइडियास तो है नहीं पर आगे जाके कुछ ऐसी मैं डेवलप्मेंट करूं जिससे लोग काफी विकास हो तो वो मैं चाहता हूं जिसके कार्ण मुझे नूबल प्राइज मिला अनौल के विसी में जाने के लिए आपने कैसे तैयार है कि क्या क्या पढ़ रहे हैं और कैसे आप इतनी आगया है के लिए तो मैंने पढ़ाई मतलब पहले में क्या करता था कि मैं कोई भी सब्जेक्ट हुआ कोई टॉपिक हुआ तो इस वोव्र क्योंब चीजेश करता था तो सच लगते करते हैं में को सब्सक्राइब पसंद तो उसके कार्ण मुझे नहीं दूफ़ मालु पढ़ी पर इप्पिक्विज आया उसमें मैंने खेला तो वो काफी अच्छा था वी क्विज के बाद मुझे पता चले मैं कौन बन मुझे आमिता बच्चन सर से मिलके काफी अच्छा लगा क्योंकि इतने बड़े एक्टर से मिलना बहुत बड़ी बात होती है और हम उदर गए तो वह काफी अच्छी नेचर के इंसान है तो में को तो के बीसी में जाके बहुत अच्छा लगा मैं तो सिंग यही टिप देना जाता हूँ कि कोई भी सब्जेक्ट हो उसके उपर आप डाउट्स पूछो कभी ऐसा मत सूचो के डाउट्स मत पूछो और हर चीज का नौलेज रखना पसंद का मुण मध्य प्रदेश ने हाल भरुत जिल्ला ना दहेजिनी कम्पनी ना सेफटी डिपार्मेंट मा काम करता कर्मचारी ना पूत्र अन्मोले आ सिद्धी हांशल करता बरुच सहित समगर गुजरात अने तेना परिवार जनो अने मित्र मंडर मा खुशी नी लहर जुआ मड़ी हती अत्यांत सहज जनाता अन्मोल तेनी आ सिद्धी माटे तेनू बान चन अने नव नव जनवानी जिगनाशा होआनू जनावे छे हाल मा तेक यूट्यूब चैनल पन चलावतो होआनू कही बिग बिय पन तेनी चैनल नू प्रमोशन सोसिल मिड्या पर करवानी खातरी आपी होआनू कही ए पोताने भविष्यमा डॉक्टर बनावानी महच होआनू कही रहो छे एना माता पीता पन पूत्र अन्मोल नी या सिद्धी थी अत्यांत गौवरोवनी लागनी अनू भविराया छे आशोमा जैशे क्या तेमाटे खुश-खुशाल जनाई रहा छे बाड़ पन थी जन्मोल विशिष्ट बाड़क होआनू पन तेवो जनावे छे नमस्कार मेरा नाम प्रिजेश शास्त्री है मैं बैसिकली रहने वाला उज्जेन मद्रप्रदेश का हूँ महांकाल की नगरी का लेकिन पिछले करीब 22 साल से मैं गुजरात में हूँ और आप ये बोल सकते हैं कि मैं गुजराती हो गया हूँ तो मुझे बहुत प्रसंदता है आप सब लोगों से बात करते हुए और अपने अनुबहु शेर करते हुए हर पिता के लिए ये बहुत सम्मान का विशह होता है कि उसके बच्चे प्रकति करते हैं और उसी कड़ी में मेरे बेटा जो अन्मोर शास्त्री है वो कौन बढ़नेगा करोड़ पती में उसने भाग लिया तो मुझे बहुत अत्यन्त प्रसंदता हो रही है और मैं इसे नर्मदा माता की क्रपा बोलूँगा कि उसके किनारे हम आए और हमारी प्रगती बहुत अच्छी हुई तो इसके लिए मैं भरुच की धरती, गर्वी, गुजरात, सबका मैं बहुत आभारी हूँ कि उसके द्वारा हमारे जियोन में एक नए पल का शुरुआत हुआ नए युक का शुरुआत हुआ अब छोटे बच्चों के लिए क्या संदेश देना चाहते हुआ मैं छोटे बच्चों के लिए यही संदेश देना चाहूँगा कि जिन्दगी में जो कुछ भी आपको पाना है उसके लिए पहले लक्ष का निर्धारन करना बहुत जरूरी है और लक्ष का निर्धारन करने के बाद उसके लिए तयारी करना भी आवश्यक है जिसे स्वामी विवेका नंद ने कहा है कि हमें अपने सपनों को जब तक पूरा नहीं करते हैं तब तक हमें लगातार उनकी तरफ बढ़ना है तो अगर आपको जियोन में कुछ पाना है तो उसके लिए आपको कठीन परिश्रम करना पड़ेगा और कठीन परिश्रम का कोई शौर्टकट नहीं होता है अगर आप सोचों कि हम कोई शौर्टकट लेके जिन्दगी में आगे बढ़ जाए तो वो अगर प्रकती होगी तो वो कुछ समय के लिए होगी अगर आपको जियोन में अच्छे लक्ष प्राप्त करना है तो कठीन परिश्रम और पून आत्म विश्वास के साथ करना चाहिए आजकल आप जान रहे हैं नहीं नहीं जो हमारे मोबाइल पर एप आ रहे हैं उनका इस्तिमाल हमको सावधानी से करना और अपने जो बड़ों के आदर्श हैं उनको अपनाते हुए जियोन में आगे बढ़ना मेरा बेटा के बीस में सिलेक्ट वास की मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है और वहां जाके बतलब इतना अच्छा अनुबह हो रहा कि मैं उसको मतलब बताने के लिए शब्द कम पढ़ रहे हैं मेरे पास क्योंकि सदी के महाना एक के सामने जाके बैठना ये भी बहुत बड़ी उपलब दी है और बेटा है क्या हमारा शुरू से बहुत इंटलिजेंट है बहुत कोश्चन करता है और पढ़ाई में भी बहुत अच्छा है और हर चीज का डाउट पुछता है अगर उसको कुछ डाउट रहता है तो वह गूगल पर सर्च करता है ये इसकी बच्पन से आदा थे कोई भ प्रवर्ति का है और पढ़ाई में बहुत इंट्रेस्ट है कोई भी कोश्चन ये मतलब रट के या ऐसे नहीं याद करता है इसकूल में हर चीज में मतलब अपने आप उसको मन सेटिस्पाई होता है तभी हो आगे बढ़ता है ये तो एक दिन का नालेज नहीं है ये इसको शुरू से मतलब आदा थे कि जनरल नालेज जीके वगेरा सब पढ़ने का क्योंकि एक दिन की नालेज से तो बच्चा वहां पहुंश नहीं सकता है तो इसका नालेज काफी करण्ट अफिर पढ़ता है गूगल पे और जीके वगेरा पढ़ता है डिसकोरी चेनल देखता है तो इससे और इंग्लिश जो इनके सीरियल साथ है बच्चों के गेम्स हो गिरा यह सब देखता तो यही सब नालेज जो उसको इतने सालों से हुआ उसका आउटपुट है यह कि मतलब इसमें वहां जाके और अच्छा प्रदर्शन किया जो अगर माबाब बच्चों को मॉबाईल का यूज करता है नौलेज बढ़ाने के लिए सही डाइरेक्शन में मॉबाईल का यूज करता है तब तो बच्चे को देना चाहिए अगर वो मोबाईब का उस गलत तरीके से करता जिससे उसका फिचर खराम हो सकता है तो फिर बच्चे को मोबाईब नहीं देना चाहिए क्योंकि मा का ही फरज होता है दिन भर मा ही बच्चे के साथ रहती है तो यह उसनी हो अची फरज ने लोको ये चारे तरफ प्रसंसा करी हती औने सुभे चाओ पन पाठ भी हती सचिन पडेल डिनाई न्यूज भरूज